245 कंपनी, एक, दो, तीन, चार, पाँच नहीं 245 कंपनियों को मिलाकर इस कंपनी का निर्माण भारत सरकार ने किया। आज ये 70 परसेंट से ज़्यादा मार्केट शेयर रखती है। विश्वास कीजिए, यदि यह एक देश होती तो इसके एम्प्लॉयज़ और इसके यूज़र मिला के दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा देश बन जाते हैं। और आपके घर में, मेरे घर में, हम सब के घर नाते रिश्तेदारों में कोई ना कोई इस कंपनी का किसी ना किसी रूप में पार्ट ज़रूर है। ये वो कंपनी है जिसने 1959 में देश की टॉलेस्ट बिल्डिंग बना के अपनी धाक जमा दी, जिसमें एक लाख लोग सीधे काम करते हैं और लगभग साढ़े ग्यारह लाख लोग इसके लिए काम करते हैं। दुनिया की सबसे बड़ी कंपनीज़ में से एक LIC life insurance corporation of India. लोग एक दूसरे से ये नहीं पूछते इंश्योरेंस है क्या, वो ये बोलते हैं एलआईसी है क्या। कई कंपनी 2000 4000 करोड़ की होते हुए भी चर्चा में हो जाती है। 2018 के हिसाब से एलआईसी के पास 15,000 करोड़, कितना? 15,000 करोड़ से ज्यादा की अनक्लेम्ड मनी है जिसका कोई लेवाल नहीं है, लेने वाला नहीं है। 1956 में एलआईसी आई और 44 इयर्स तक इसको कोई कंपटीशन नहीं रहा, जब तक 2000 में गवर्नमेंट ने प्राइवेट कंपनियों के लिए इंश्योरेंस का बाजार नहीं खोला। तब तक इसके पास लिमिटेड प्रोडक्ट थे, यहां तक कि इसके पास टर्म इंश्योरेंस भी नहीं था। और साथियों 2000 में एलआईसी की जब बादशाहत खत्म हुई और इसको कंपटीशन में आना पड़ा, नोकिया कैसे खत्म हो गया, कोडक कैसे खत्म हो गया, ये सब नहीं बदलने की केस स्टोरी है और एलआईसी ऑफ इंडिया बदलने की केस स्टोरी है। बदल के मार्केट लीडरशिप कायम रखने वाली भारत की चुनिंदा कंपनियों में से एक एलआईसी है। साथियों एलआईसी एक विथ प्रॉफिट कंपनी है जिसका 5% प्रॉफिट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को जाता है। मजे की बात है कि गवर्नमेंट की गारंटी एलआईसी पॉलिसी होल्डर्स को आश्वस्त करती है कि मेरा पैसा कहीं नहीं जाएगा और ये कंपनी कभी डूब नहीं सकती। इसीलिए इस कंपनी की टैगलाइन पंचलाइन है,
जिंदगी के साथ भी, जिंदगी के बाद भी।
प्रश्न यह है कि एलआईसी हजारों लाखों करोड़ रुपए का करती क्या है जो आपसे लेती है। यह हर साल पचास हजार करोड़ रुपया शेयर मार्केट में डालती है। आपको ये जान के अचरज होगा कि एलआईसी की 5.11 ट्रिलियन रुपीस का इन्वेस्टमेंट इस वक्त शेयर मार्केट में और बचा हुआ 80 परसेंट से ज्यादा पैसा government bonds, government securities, government funds में डालती है, जिसकी वैल्यू 2017 में लगभग 23 ट्रिलियन थी, 23 ट्रिलियन। जब भी शेयर बाजार डाउन होता है और जब भी गवर्नमेंट को इसको स्टेबल करना होता है, एलआईसी गवर्नमेंट का कवच बनके उस दिन शेयर मार्केट में पैसा लगाती है और मार्केट को गिरने से बचाती है। यहां तक कि आईटीसी, एसबीआई जैसे टॉप मोस्ट कंपनियों का 10 से 15 परसेंट हिस्सा एलआईसी के पास है। एलआईसी के बचने का सबसे बड़ा कारण, एलआईसी ने निरंतर कंपटीशन के हिसाब से नए प्रोडक्ट्स का इजाद किया। एलआईसी ने कभी भी इस घमंड में अपना जीवन नहीं जिया कि हम भारतीय कंपनी है, हम सरकारी कंपनी है, हम तो राजा हैं, हमको बदलने की कोई जरूरत नहीं है। एलआईसी लगातार नए रिक्रूटमेंट्स करती रही। एलआईसी कभी इस भुलावे में नहीं रही कि अब हमको छोटा होना है। एलआईसी ने दिमाग लगाया और अपने इंश्योरेंस एडवाइजर्स का बेस बढ़ाया और बहुत एडवर्टीजमेंट्स किए, खूब होर्डिंग्स लगाई, खूब टीवी चैनल्स पर आए कि यदि आप एलआईसी के लिए काम करना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। इस तरीके से लगभग हर गली मोहल्ले, स्ट्रीट, कॉलोनी, लोकेलिटी में आपको एक, दो, दस, बीस, पचास एलआईसी एजेंट्स जरूर मिलेंगे। एलआईसी एग्रेसिव रही। बाकी गवर्नमेंट कंपनीज अपनी लाल फीताशाही की वजह से, मल्टीपल लेयर्स ऑफ सैंक्शनिंग की वजह से एग्रेसिव नहीं रह पाई। दूसरी कंपनी ने एक एडवर्टीजमेंट दिया तो एलआईसी ने दो एडवर्टीजमेंट दिया, एक क्वार्टर पेज दिया तो एलआईसी ने फुल पेज दिया। यदि दूसरी सारी कंपनी ने मिला के टीवी पे जो टाइम लिया, एलआईसी ने अकेले उतना टाइम लिया। जैसे बाकी कंपनियां टेक्नोलॉजी लेकर आई, एलआईसी भी टेक्नोलॉजी लेकर आई। टेक्नोलॉजी के साथ कंधे से कंधा मिला के चलना। अधिकांश सरकारी कंपनियां जैसे जैसे प्राइवेट का कंपटीशन आता है, या तो योजनाबद्ध तरीके से, उदाहरण एयर इंडिया आपके सामने, या तो योजनाबद्ध तरीके से या अनप्लान्ड होने की वजह से धीरे-धीरे खत्म हो जाती है या कर दी जाती है। एलआईसी ने अपने एजेंट्स को, अपने एडवाइजर्स को।